Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम सभी डील कर रहे हैं current affairs. जून के पहले हफ्ते में हमने जो current affairs को डील किया उसमें हमारा छत्तीसगढ़ के current affairs और उससे संबंधित हमने एमसीक्यूज को डील कर लिया था, लेकिन कुछ त्रुटियों के कारण मैं आप सभी के सामने उपस्थित नहीं हो पाया नेशनल और इंटरनेशनल current affairs को लेकर के। तो आज यानी कि जून के दूसरे हफ्ते में हम पहले सबसे पहले कवर करेंगे उन नेशनल और इंटरनेशनल current affairs को जिनको हमें करना था पिछले हफ्ते कवर। उसके बाद में फिर हम अपने अपने जो रेगुलर रूटीन है उसमें वापस आ जाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का सेशन। ये है आप लोगों का नेशनल और इंटरनेशनल current affairs जो मई महीने के आखिरी हफ्ते में हुई होंगी, जिनको हमको डील करना था कब, जून के पहले हफ्ते में। कुछ तबीयत खराब होने के कारण उसे डील नहीं कर पाए थे, तो आज हम उसको क्या करेंगे, डील कर लेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम जो फॉर्मेट हमारा यूज करते हैं, इस हफ्ते में कौन-कौन सी चीजें महत्वपूर्ण रही हैं, यानी कि मई महीने के चौथे हफ्ते में हमारे लिए क्या-क्या चीजें महत्वपूर्ण रही जो न्यूज में कंटिन्यूअसली बनी रही एवं हमारे एग्जाम उपयोगी होंगी, उनको देखेंगे। सबसे पहला है 2023-24 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर 8.2% रही है, है ना। तो इसके बारे में हम सबसे पहले इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। अब ये आपका एक डेटा आया है किसके द्वारा, एनएसओ के द्वारा। एनएसओ के द्वारा हर साल यानी कि साल में एक बार प्लस हर त्रैमासिक में, मतलब एक क्वार्टर में, क्वार्टरली आपके डेटा जारी किए जाते हैं, है ना, आपकी अर्थव्यवस्था संबंधित। तो हाल ही में वर्ष 2023-24 के लिए एनएसओ द्वारा भारत की जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या फिर इसे जिसे हम हिंदी में बोलते हैं सकल घरेलू उत्पाद। क्या? सकल घरेलू उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद, इसके आंकड़े जारी किए गए हैं और इसमें यह बताया गया है कि जो 2023-24 है इसमें हमारा जो सकल घरेलू उत्पाद है या जीडीपी है उसकी वृद्धि दर रही है कितनी, 8.2%।
हम लोग कभी-कभी क्या करते हैं, इंटरचेंजेबली इसको यूज कर लेते हैं कि हमारे भारत की जीडीपी 8.2% रही। ऐसा नहीं है, हमारे भारत की जो जीडीपी है या फिर सकल घरेलू उत्पाद है उसकी वृद्धि दर रही है कितनी, 8.2%। मतलब ये एक कंपैरेटिव डाटा है। 2022-23 और 2023-24 का जो दोनों साल रहा उसको अगर हम कंपेयर करें तो 2023-24 में 8.2% की वृद्धि दर रही है किसमें, हमारे जीडीपी में। अब देखिए इसको जारी करने के वाला कौन है या फिर ये डेटा रिलीज करने वाला कौन है, तो ये है आपका नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, या फिर हम इसे बोलते हैं क्या, राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय। क्या बोलेंगे इसको हम, राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय। और ये कौन से मंत्रालय के अंडर में आता है, तो सांख्यिकीय और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय यानी ministry of statistics and programme implementation, इसके अंडर में आएगा आपका क्या, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। और यही करता है क्या, क्या करता है ये, क्या काम आता है ये, या क्या करता है आपका, आपकी अर्थव्यवस्था से संबंधित जितने भी डेटा होते हैं उनको रिलीज करता है। अनएम्प्लॉयमेंट के जो आपके डेटा होंगे वो सभी को रिलीज करेगा। अब देख लेते हैं ये जो अभी रिलीज किया गया है ये क्या है, it is the provisional estimates of annual gross domestic product released along with quarterly estimates, released along with quarterly estimates of gross domestic product for fourth quarter of 2023 to 24। मतलब यह वार्षिक सकल घरेलू उत्पाद का अंतिम अनुमान है। 2023-24 की चौथी तिमाही के लिए सकल घरेलू उत्पाद के त्रैमासिक अनुमानों के साथ में जारी किया गया है। मतलब जैसा कि हमने बात किया, एनएसओ जो है वो आपको क्वार्टरली आपके डेटा देता है, मतलब हर तीन महीने के क्वार्टर देता है। जैसा कि हमको मालूम है कि अगर हम एक वित्तीय वर्ष की बात करें, फाइनेंशियल ईयर की बात करें, है ना, एक फाइनेंशियल ईयर या फिर वित्तीय वर्ष, वित्तीय वर्ष की हम बात करें तो ये किसी भी साल के फर्स्ट ऑफ अप्रैल से शुरू होता है और उसके अगले साल के 31 मार्च को जा करके खत्म हो जाता है। अब जैसे ही हमने यहाँ पर 2023-24 की बात की, मतलब ये फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक का हो गया। अब इसमें टोटल कितने क्वार्टर्स होंगे या कितनी त्रैमासिकें होंगी, तो इसमें चार क्वार्टर्स हो गए, तीन तीन महीने के चार अलग-अलग खंडों में इसे बांट दिया गया, अप्रैल, मई और जून का एक, फिर जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर का दूसरा, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का तीसरा, और फिर जनवरी, फरवरी और मार्च का चौथा। अब ये एनएसओ क्या करेगा? एनएसओ ये इन सभी अलग अलग क्वार्टर्स के लिए, एक एक जो आपके क्वार्टर्स हैं इनके लिए डेटा रिलीज करेगा। फिर आखिरी में फाइनली जो चौथे क्वार्टर के डेटा आएंगे उसमें ये क्या करेगा, इन चारों जो टोटल हैं, एक पूरा वित्तीय वर्ष है, उसके डेटा को किसके साथ में मिला करके दे देगा, ये जो फाइनली आपका चौथा क्वार्टर है। तो ये वही है, अभी जो हाल ही में डेटा रिलीज किया गया है वो क्या है, प्रोविजनल एस्टिमेट्स हैं। ये सकल आ, अंतिम अनुमान है किसका, <clears throat> त्रैमासिक के साथ साथ 2023-24 का। और इसमें हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हमारी जीडीपी की ग्रोथ रेट कितनी रही है, 8.2 रही है। पहले ऐसा बोला जा रहा था कि ये हमारा 7.6 रहने की उम्मीद है, लेकिन हमने एक अच्छी वृद्धि दर इसमें पा ली है, हासिल कर ली है। ठीक है, अब यहाँ पर हम लोगों को कुछ और डेटा भी इसमें मिल जाते हैं। एक मिल जाता है हमको नाम मात्रक जीडीपी का या फिर नॉमिनल जीडीपी का, नॉमिनल जीडीपी का। और इसमें बोला गया है जो नॉमिनल जीडीपी है या फिर नाम मात्रक जीडीपी है वो 9.6% के दर से वृद्धि हुई है 2023-24 में, है ना। तो एक हमको मिल गया हमारा रेगुलर जीडीपी, और ये कितना है, 8.2% से ग्रोथ हो रही है। इसके बाद में हमारा क्या बोला गया है, आ, ये जो आपका 8.2 है ये रियल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, मतलब वास्तविक जीडीपी है, ये वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद है ये। जबकि आपका नाम मात्र कितना हो रहा है, 9.6 हो रहा है। अभी समझते हैं सब चीजों को क्या है। अभी सिर्फ और सिर्फ आप लोग ये देख लीजिए कि डेटा क्या क्या आए हैं। तो वास्तविक जीडीपी कितनी हो गई 8.2, नाम मात्रक जीडीपी कितनी हो गई 9.6, ये दोनों वृद्धि दर है। इसके बाद में आप लोगों को एक दिया गया है रियल जीडीपी जो है वो कितना हो गया है, तो 173.82 लाख करोड़ हो गया है। तो नाम मात्रक जीडीपी हमारे पास हो गया कितना, 9.6%। इसके बाद में वास्तविक जीडीपी का हमारा एक पूरा आंकड़ा आ गया है कि हमारे भारत की जीडीपी कितनी, उसका आकार कितना है, आकार कितना है उसका, ठीक है। तो यहां पर हमारा वास्तविक जीडीपी का आकार पता चल गया कितना, एक तिहत्तर दशमलव बयासी लाख करोड़। और उसी प्रकार नाम मात्रक जो हमारी जीडीपी है उसका भी आकार हमारे पास में आ जाता है कितना, दो सौ पंचानवे दशमलव छत्तीस लाख करोड़, है ना। इसके बाद एक और डेटा हमको मिलता है सकल मूल्य वर्धन या फिर ग्रॉस वैल्यू एडेड का। और जो इस साल हमारा ग्रॉस वैल्यू एडेड रहा है या फिर सकल मूल्य वर्धन रहा है, ये आप लोगों का रहा है 7.2%। अब जो लोग कंटिन्यूअसली आपके सिलेबस से टच में है उनको तो ये सारी चीजें समझ में आ जाएंगी कि ये जीडीपी क्या है, फिर उसमें रियल जीडीपी क्या है, नॉमिनल जीडीपी क्या है, नाम मात्रक क्या है, वास्तविक क्या है।
उसके बाद में इसका क्या आकार बताया जा रहा है, क्या वृद्धि दर है, क्या ये हमारे पास में ग्रॉस वैल्यू एडेड है या फिर सकल मूल्य वर्धन है। हम लोग अपने वीडियो के माध्यम से एक ओवरव्यू देख लेते हैं, क्योंकि ये current affairs की वीडियोस हैं इसलिए हम लोग इसमें बहुत ज्यादा तो डील नहीं करेंगे, लेकिन बिल्कुल उनके लिए बेसिक्स जिनको अभी तक आइडिया नहीं है, बिल्कुल अपने शुरुआती चरण में है, उनके लिए हम लोग एक ओवरव्यू देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या बात की, एनएसओ द्वारा किसके डेटा जारी किए गए हैं, जीडीपी के डेटा जारी किए गए हैं, जो दोनों तरीके से हैं। एक है आपका उसका वृद्धि दर भी बताया गया है और दूसरा उसमें क्या बताया गया है, उसका आकार भी बताया गया है। तो सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं जीडीपी क्या है, है ना। तो it is defined as the sum total of monetary value और the market value of all the final goods and services produced within a country's border in specific time period, या फिर किसी देश की सीमा के भीतर एक निश्चित समय अवधि में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य या बाजार मूल्य के योग के रूप में परिभाषित किया जाता है किसको, जीडीपी को। तो सकल घरेलू उत्पाद में हमारे क्या बोलना चाह रहा है, ये तो हो गई इसकी डेफिनेशन। बोलना ये चाह रहा है एक देश के, जैसे हम अपना उदाहरण लेते हैं भारत देश के पूरे भौगोलिक क्षेत्रफल के अंदर में एक निश्चित समय अवधि में, स्पेसिफिक टाइम पीरियड, हमारे एक निश्चित समय अवधि में भारत के पूरे भौगोलिक क्षेत्रफल के अंदर में जितनी भी वस्तु और सेवाओं का उत्पादन होगा, उनका जो अंतिम मूल्य होगा, उन सभी को जब हम क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे, तब हमारे लिए क्या आ जाएगा, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या फिर सकल घरेलू उत्पाद, है ना। तो यहाँ पर कुछ चीजें इंपॉर्टेंट हैं। एक हमारे लिए स्पेसिफिक टाइम पीरियड इंपॉर्टेंट है या फिर एक निश्चित समय अवधि। तो हमारे देश में हम ये निश्चित जो समय अवधि है ये कब से कब तक लेते हैं, एक वित्तीय वर्ष के हम बात करते हैं यहाँ पर, एक वित्तीय वर्ष, एक फाइनेंशियल ईयर की बात करते हैं। जैसा कि हमने देखा कहां से कब तक रहता है ये, ये आपका <clears throat> अप्रैल से लेकर के अगले साल के मार्च तक का रहता है वित्तीय वर्ष। दूसरी चीज इसमें आ जाता है मॉनेटरी वैल्यू या मौद्रिक मूल्य या फिर बाजार मूल्य, ये आपके पास में कीवर्ड्स आएंगे। इसके बाद में क्या बोल रहा है ये, किसी देश की सीमा के भीतर, किसी देश की सीमा के भीतर, तो हमारे देश में जो आपका कहां पर है, कंट्रीज बॉर्डर, मतलब हमारा जो क्षेत्रफल है उसके अंदर में हम उनको हाईलाइट कर रहे हैं जो जीडीपी के की टर्म्स हैं, है ना। तो एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में, निश्चित समय अवधि में, एक देश की सीमा के भीतर वहां के जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज हैं, ये तीसरा सबसे important term, final goods and services जो हैं, मतलब अंतिम तौर पर तैयार वस्तु और सेवा जो है उनका चौथी चीज क्या, मॉनेटरी वैल्यू, मतलब उनका मौद्रिक मूल्य जो कुल मिलाकर के होगा उसे हम बोलते हैं क्या, आपका सकल घरेलू उत्पाद, है ना। एक निश्चित समय अवधि जो भारत के लिए एक वित्तीय वर्ष है, किसी देश की सीमा यानी कि भारत की सीमा, फिर अंतिम वस्तु एवं सेवा मतलब फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, और उसका क्या मौद्रिक मूल्य यानी कि मॉनेटरी वैल्यू, और वो कैसा होना चाहिए, सम टोटल होना चाहिए। मतलब एक देश में, हमारे भारत में एक वित्तीय वर्ष में जितनी भी वस्तु और सेवाओं का उत्पादन हम एक साल में करेंगे, उनके अंतिम मौद्रिक मूल्य का जब हम जोड़ लेंगे तब वो कहलाएगा क्या, हमारा जीडीपी या फिर ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, है ना। <clears throat> अब इसका ये एक और डेफिनेशन है, it is the measures the it measures the total value of output in an economy. मतलब एक ये क्या करता है, कुल मांग पर नजर रखकर किसी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के कुल मूल्य को मापता है। यानी कि it measures the total value of output in an economy by tracking the total demand. मतलब जीडीपी जो है वो डिमांड साइड से आपकी अर्थव्यवस्था, मतलब मांग, मांग आधारित, मांग आधारित आपकी अर्थव्यवस्था में कितनी वृद्धि होगी उसका मापन होगा कौन, जीडीपी। यह कुल मांग पर नजर रखकर किसी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के कुल मूल्यों को क्या करता है, मापता है। इसके बाद एक हम लोगों को इकोनॉमिक्स का एक क्या मिल जाएगा, यहाँ पर फॉर्मूला मिल जाएगा, GDP is equals to C plus I plus G plus N X, है ना। जीडीपी यानी कि सकल घरेलू उत्पाद यानी कि C plus I plus G plus N X. अब ये सब क्या क्या है इसको देखते हैं। ये सब मांग है। अगर हम सकल घरेलू उत्पाद को बोल रहे हैं कि मांग आधारित अर्थव्यवस्था को दिखाने का प्रयास कर रहा है, तो वो कौन कौन सी मांगे हैं, इसका एक फॉर्मूला आप लोगों को मिल जाता है। सी यानी कि निजी व्यक्तियों के उपभोग का मांग, निजी वित्तीय उपभोग व्यय इसे कहा जाता है। मतलब जो प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं वो कितना डिमांड क्रिएट कर रहे हैं अर्थव्यवस्था में, वो क्या है, आई है। ये एक घटक है आपके जीडीपी का और ये सबसे बड़ा घटक है। जीडीपी में छप्पन प्रतिशत अगर किसी का योगदान है तो वो निजी व्यक्तियों के उपभोग मांग का है, और इसे क्या बोला जाता है, निजी वित्तीय उपभोग व्यय, या फिर इंग्लिश में हम इसको देख लेंगे, यह consumption demand, consumption demand from private individuals, private final consumption expenditure इसका नाम है। ये इसका टेक्निकल नाम है क्या, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। इसके बाद में हमारे पास में आई आ गया, ये है इन्वेस्टमेंट का डिमांड, अर्थव्यवस्था में कितना निवेश के लिए मांग आधार हो रहा है।
ये आपका दूसरा महत्वपूर्ण घटक है जीडीपी का, और ये कितना प्रतिशत हिस्सा योगदान देता है जीडीपी में? बत्तीस प्रतिशत, थर्टी टू प्रतिशत क्या दे रहा है, योगदान दे रहा है। और इसका टर्म क्या आ जाएगा आपके पास में? ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन। ये सारी चीजों को हम लोग डेप्थ में डील करते हैं हमारे इकोनॉमिक्स के क्लासेस में, पर अभी हम लोग current affairs की क्लास ले रहे हैं इसलिए बेसिक्स हम पढ़ रहे हैं और आगे बढ़ेंगे, बहुत ज्यादा डील नहीं करेंगे इसको, है ना। तो दूसरा क्या है, सी हो गया निजी व्यक्तियों का उपभोग मांग, आई हो गया आप लोगों का क्या, निवेश मांग। ये बत्तीस प्रतिशत हिस्सेदारी है जीडीपी में, और इसका जो टेक्निकल टर्म है वो हो जाएगा आपका क्या, सकल स्थिर पूंजी निर्माण, सकल स्थिर पूंजी निर्माण। उसी प्रकार से जी है आपका सरकार द्वारा उत्पादित कुल वस्तुओं और सेवाओं की मांग, जो कि ग्यारह प्रतिशत हिस्सेदारी रखता है, और इसको हम बोलते हैं सरकारी अंतिम उपभोग व्यय, या फिर इंग्लिश में हम इसको बोल देंगे क्या, demand for government generated goods and services, and it is known as government final consumption expenditure. और फाइनली एनएक्स या फिर एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, मतलब हमने जो एक्सपोर्ट किया है उसमें से हमने अपना इंपोर्ट को क्या कर देंगे, हम माइनस कर देंगे, हटा देंगे, तो हमें एक, हम लोगों को एक जनरल आइडिया मिल जाएगा कि आपके देश के जो भौगोलिक क्षेत्रफल है, एक जो आपका भौगोलिक क्षेत्रफल है भारत देश का, इसमें एक निश्चित समय अवधि में यानी कि एक वित्तीय वर्ष में हम लोगों को क्या, जो अंतिम वस्तु एवं सेवाएं हैं उनका मौद्रिक मूल्य कितना मिल रहा है। हमने क्या बोला, ये मांग आधारित है, मतलब डिमांड ड्रिवन ये एक क्या है, अर्थव्यवस्था का आंकड़ा दिखाता है। अब मांग कैसे कैसे हो सकती है, एक हो सकती है आपकी कैसे, जो निजी व्यक्तियों द्वारा उपभोग का मांग है, मतलब डिमांड है कंजम्पशन का, वो इसमें आ जाएगा। दूसरा आ जाएगा अर्थव्यवस्था में निवेश की मांग कितनी बढ़ रही है या कितना योगदान है। फिर सरकार द्वारा जो अपने वस्तु एवं सेवाओं का निर्माण किया है उसकी मांग कितनी है, और फाइनली हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं उनका विदेशों में कितना मांग हो रहा है, या फिर ये बोला जाए जो हमने विदेश भेज दिया है उसमें से अगर हम जो हमने मंगाया है उनको हम माइनस कर देंगे, क्योंकि ये हमारा शुद्ध निर्यात कहलाएगा। तो ये सब को जब हम जोड़ देंगे तब हमारा हो जाएगा क्या, जीडीपी। अब इसमें आ जाता है हमारे पास में दो और शब्द हमको देखने मिले हैं, नाम मात्रक जीडीपी और रियल जीडीपी या फिर वास्तविक जीडीपी।
वास्तविक जीडीपी। अब ये जो है आप लोगों का, पहले पढ़ लेते हैं ये क्या बताना चाह रहा है। Nominal GDP calculated using previous years variable which is called market price, current market price. मतलब जो आपका नाम मात्रक जीडीपी होता है, नाम मात्रक क्या होता है, जीडीपी, वो आपका पिछले वर्ष के चर का उपयोग करके ही क्या किया जाता है, उसकी गणना की जाती है। मतलब पिछले साल हमारे यहाँ वस्तु एवं सेवाओं के मूल्य क्या रहे हैं और इस साल उनमें कितनी वृद्धि हुई है, जब हम ये देखते हैं तब हम उसको बोलते हैं क्या, ये नाम मात्रक जीडीपी है। और इसको हम बोलते हैं क्या, ये करंट मार्केट प्राइस पे है, मतलब बाजार मूल्य पर होता है, ये वर्तमान बाजार मूल्य पर होता है, है ना। इसके बाद में क्या बोल रहा है, वास्तविक जीडीपी की गणना आधार वर्ष पर की जाती है जो स्थिर मूल्य कहलाता है। तो हमारे पास में फिर से दो चीजें आ गई। हमने पहले क्या देखा, नाम मात्रक जीडीपी, नाम मात्रक, और दूसरा वास्तविक। अब इन दोनों की गणना करने के लिए हमारे पास फिर से दो चीजें आ गई, एक आ गया बाजार मूल्य और दूसरा आ गया क्या, स्थिर मूल्य। बाजार मूल्य मतलब मार्केट प्राइस और दूसरा आ गया क्या हमारे पास में, कांस्टेंट प्राइस। तो पहले हमको समझना पड़ेगा मार्केट प्राइस और कांस्टेंट प्राइस क्या है। मार्केट प्राइस मतलब वर्तमान में सेवाओं और वस्तुओं का क्या बाजार में मूल्य है या पिछले वर्ष क्या रहा है, उसके आधार पर जब हम इस साल उन्हीं चीजों का क्या करते हैं, वैल्यू देखते हैं। मतलब कोई चीज अगर पिछले साल सौ रुपए की थी, इस साल एक सौ दो रुपए की है, तो हमने क्या किया, हमने बोला इसमें दो प्रतिशत की वृद्धि हुई इस पर्टिकुलर के प्रोडक्ट में, लेकिन वो कैसे हुई, वो बाजार मूल्य पर हुई, क्योंकि हमने पिछले साल ही उसका क्या देख लिया, मूल्य देख लिया। लेकिन वहीं अगर हम बोलते हैं कि 2011 में एक किसी वस्तु का मूल्य सौ रुपए था, लेकिन आज के डेट में उसका मूल्य कितना हो गया है, एक सौ बीस रुपए हो गया है, तो उसमें कितने की वृद्धि हो गई, बीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई। तो जब हम किसी एक पर्टिकुलर वर्ष के आधार पर इस साल की वस्तु एवं सेवाओं को मापते हैं, तब हम उसको बोलते हैं कांस्टेंट प्राइस या फिर स्थिर मूल्य। और ये हम क्यों करते हैं, ये एक सुधारात्मक प्रक्रिया है जिसमें हम मुद्रास्फीति का क्या करते हैं, एडजस्टमेंट करते हैं इन्फ्लेशन का। क्योंकि यहाँ पर जो आपका हम मार्केट प्राइस में या फिर बाजार मूल्य में हम जिन वस्तुओं और सेवाओं का आ, मापन करते हैं उसमें मुद्रास्फीति जुड़ी हुई होती है। मुद्रास्फीति क्या है, हर साल एक जो जनरल प्राइस राइज होता है आप लोगों के।
वस्तु एवं सेवाओं में, उसको बोलते हैं हम मुद्रास्फीति, क्योंकि ये हर वर्ष हो रहा है और हम पिछले वर्ष के आधार पर इस वर्ष में हम क्या करने वाले हैं, वस्तु एवं सेवाओं का मापन कर रहे हैं। तो वो वहां पर हमें क्या उसके डेटा मिल रहे हैं, इन्फ्लेशन जुड़े हुए डेटा मिल रहे हैं। लेकिन हम किसी एक आधार वर्ष से अपना आज के वस्तु और सेवाओं को क्या करते हैं, जब मापन करते हैं तब हमको क्या समझ में आता है, वहां पर इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट हो जाता है। ये सारी चीजें बहुत डिटेल में हम डील करते हैं, फिलहाल बस आप इतना समझिए, नाम मात्रक जीडीपी और वास्तविक जीडीपी में अंतर ये है, जो नाम मात्रक जीडीपी होती है जिसे हम नॉमिनल जीडीपी बोलते हैं, उन्हें बाजार मूल्य पर क्या किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है करंट मार्केट प्राइस पर। जबकि जो रियल जीडीपी होती है, वास्तविक जीडीपी होती है, उसे हम स्थिर मूल्य पर क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। और ये जो आपका स्थिर मूल्य है, स्थिर मूल्य ये कौन से वर्ष पर हम आधार मानते हैं, 2011 पर। तो सन 2011 के आधार पर जब हम वस्तु सेवाओं का मूल्यांकन करते हैं तो हम उसे बोलते हैं स्थिर मूल्य। तो स्थिर मूल्य आपका क्या बताया, वास्तविक वास्तविक जीडीपी, और नाम मात्रक बता रहा है कौन, बाजार मूल्य में। ठीक है, आगे चलते हैं। अब तीसरी चीजें हमको, अब यहां तक हम लोगों को थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत क्लियर हो गया होगा, तब हम लोग वापस आते हैं। हमारा हमको क्या बोला गया है, जो हमारा रियल जीडीपी है, वास्तविक जीडीपी, मतलब जिसमें हमने एडजस्टमेंट कर लिया है मुद्रास्फीति का, इन्फ्लेशन का, उसमें हमारी वृद्धि दर कितनी रही है, 8.2% रही है सन 2023-24 में। फिर नाम मात्रक जीडीपी यानी जिसमें हमने इन्फ्लेशन का एडजस्टमेंट नहीं किया है, जो हमारे बाजार मूल्यों पर हमको जीडीपी मिली है, उसका हमारा वृद्धि दर कितना रहा पिछले वर्ष, 9.6%। इसके बाद में हमारा क्या बोला गया है, ये दोनों क्या है, वृद्धि दर है, लेकिन जो उसका साइज है जीडीपी का या फिर उसका आकार है वो कितना रहा है, जो वास्तविक रहा है उसका कितना है 173.82, और जो आपका नाम मात्रक रहा है उसका कितना 295.36 लाख करोड़ रहा है। इसके बाद में फाइनली आपका जो पांचवा डेटा था वो है gross value added. It is the estimated, it is estimated to grow at 7.2, मतलब जो आपका सकल मूल्य वर्धन है वो 7.2% की दर से बढ़ने का अनुमान है। अब इसको भी समझ लेते हैं थोड़ा सा कि ये आपका सकल मूल्य वर्धन क्या है। हम सभी को पता है हमारी जो अर्थव्यवस्था है उसको हमने मुख्यतः तीन क्षेत्रों में बांट रखा है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र, या फिर प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर। ये तीनों क्षेत्र वो हैं जो अर्थव्यवस्था की अलग-अलग गतिविधियों को हमने क्या किया है, कैटेगराइज कर दिया है। मतलब अगर हमारा <clears throat> प्रकृति से जुड़ा प्रकृति से जुड़ा जो भी हमारा कार्य होगा, मतलब जो आर्थिक गतिविधियां पूर्णतः प्रकृति पर आधारित होंगी, उनको हमने डाल दिया किसमें, प्राइमरी में या फिर प्राथमिक क्षेत्र में। जो आर्थिक गतिविधियां हमारे प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादों को as a raw material use करेंगी, उसको हमने डाल दिया किसमें, द्वितीय क्षेत्र में। और तृतीय क्षेत्र वो हो जाएगा जो हमारे इस प्राइमरी क्षेत्र और द्वितीय क्षेत्र, मतलब प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीय क्षेत्र को एक सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, सर्विस प्रोवाइड करेगा, है ना। ऐसा हमने एक मोटा मोटा क्या कर लिया, अपनी अर्थव्यवस्था को अलग अलग क्षेत्रों में बांट दिया। अभी तक हमने बात की किसकी, जीडीपी की, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की। उसके बारे में हमने ये बोला कि ये आपका मांग आधारित अर्थव्यवस्था को दिखाता है, मतलब डिमांड ड्रिवन इकोनॉमी का जो एक आपका संकल्पना रहेगी उसको दिखाएगा। अब हमने दूसरा हमारा कॉन्सेप्ट आ गया ग्रॉस वैल्यू एडिशन या फिर सकल मूल्य वर्धन। ये जो है ये आपका आपूर्ति आधारित आपका क्या दिखाएगा, अर्थव्यवस्था की पिक्चर दिखाएगा। तो it examines the amount of value added, it examines the amount of value added in monetary terms in various productive areas of economy. It tracks the output of economy by looking at the total supply. मतलब अर्थव्यवस्था के विभिन्न उत्पादन क्षेत्रों, यही प्राथमिक, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्रों में मौद्रिक संदर्भ में जोड़े गए मूल्य में संवर्धन, यह कुल आपूर्ति को देखकर अर्थव्यवस्था के उत्पादन को ट्रैक करता है। मतलब ये बोलना चाह रहा है कि ये आपका जो आपूर्ति आधारित साइड को देखते हुए आपकी अर्थव्यवस्था की गणना करता है। कौन? Gross value addition. क्या बोल रहा है? अर्थव्यवस्था के विभिन्न घटकों को या फिर उत्पादन क्षेत्रों में मौद्रिक संबंध में होने वाले मूल्य वर्धन की बात कर रहा है। एक उदाहरण ले लेते हैं हम लोग। हमारे पास में है क्या? हमारे पास में है गेहूं का एक पेड़, है ना। ये आप लोग मान लेंगे गेहूं का पेड़ है और ये गेहूं की बालियां इसमें लगी हुई हैं। इमेजिनेशन का यूज करेंगे और इसको गेहूं का पेड़ ही मानेंगे।
पौधा, ठीक है। अब यहां पर हमारे पास में क्या हो गया, वीट। तो ये कौन सा क्षेत्र हो गया, प्राइमरी, ठीक है। दूसरा हमारे पास में इसी हम गेहूं को लेकर के क्या कर देते हैं, मैन्युफैक्चरिंग में डाल देते हैं। मतलब गेहूं से हम बना देते हैं क्या, आटा, फ्लोर, आटा लिख लीजिए, चलिए समझने का खेल है ये, है ना। इसके बाद में इस आटे को बनाने के लिए हमारे पास में तृतीय क्षेत्र आ जाता है सर्विस सेक्टर का। ये क्या प्रोवाइड कर देता है यहाँ पर, इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्टेशन। अब उदाहरण के लिए हम मानते हैं इस गेहूं के पौधे को उगाने के लिए हमको सबसे पहले क्या करना हुआ, गेहूं के बीज लेने हुए, सीड्स। अब ये जो सीड्स थे इसको हमने क्या किया, प्लांटेशन किया। इस गेहूं के सीड्स में हमने क्या किया, प्लांटेशन किया गेहूं के सीड्स का। उसके बाद में जाकर के ये बना क्या, आपका गेहूं का पौधा। फिर हमने इसमें पेस्टिसाइड्स डाला, फर्टिलाइजर्स डाला, है ना, ये सारी चीजों को डाला हमने, खरपतवारों का उपयोग किया। तो जो हमने सीड्स खरीदे थे वो दस रुपए के थे। फिर हमने इसमें इन्वेस्टमेंट कर दिया कितने का, सौ रुपए का मान लेते हैं, है ना। हमने क्या किया, खाद डाला, उर्वरक डाले, <clears throat> फिर हमने पेस्टिसाइड्स का यूज किया, वीडीसाइड्स का यूज किया। तो ये जो फाइनली हमारा प्लांट बन गया, ये हमारा टोटल हो गया कितने का, एक सौ दस का, एक सौ दस रुपए का। मतलब हमने इसमें मूल्य वर्धन कर दिया कितना, हमने इसको खरीदा था दस रुपए में और हमने इसको बना दिया कितने का, एक सौ दस का। तो हमने इसमें कितना मूल्य वर्धन कर दिया, सौ रुपए का। तो ये प्राथमिक क्षेत्र, अब ये हमने केवल एक उदाहरण लिया किसका, गेहूं के पौधे का। अगर हम पूरे के पूरे प्राथमिक क्षेत्र को ऐसे ले लें और उसमें हम देखें कि हमने मूल्य वर्धन कितना किया, है ना, तो वो मूल्य वर्धन हो जाएगा किसका, प्राथमिक क्षेत्र का। उसी प्रकार हमने इस एक सौ दस रुपए के गेहूं को लेकर के आटे में बदल दिया और उस आटे का प्राइस हो गया लगभग आपका साढ़े पांच सौ रुपए केजी। उदाहरण के लिए, सब सुपरफिशियल हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, है ना। अब इस आटे का वैल्यू होगा कितना, साढ़े पांच सौ रुपए। हमने कितने में लिया था गेहूं, एक सौ दस रुपए में लिया था। तो हमने इन दोनों के बीच में क्या किया है, मूल्य वर्धन कर दिया ना। हमने चार सौ चालीस रुपए का यहाँ पर क्या कर दिया, मूल्य वर्धन कर दिया। अब ये हमने सिर्फ उदाहरण लिया किसका, गेहूं और आटे का। अब ऐसा जब हम पूरे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में या फिर उद्योग के क्षेत्र में हम देखेंगे तो हम बोलेंगे पूरे उद्योग के क्षेत्र में मूल्य वर्धन कितना हुआ। इसके बाद में इसी प्रकार हम क्या कर लेंगे सर्विस के सेक्टर में।
तो जब हम तीनों को ऐड कर देंगे, प्राइमरी सेक्टर में, सेकेंडरी सेक्टर में, प्लस टर्शरी सेक्टर में, इन तीनों क्षेत्रों में हमने जो मूल्य वर्धन हुआ है, क्या हुआ है आपका वैल्यू एडिशन, इसमें जो वैल्यू एडिशन हुआ है इसको जब हम ऐड कर देंगे तब हम इसको बोलते हैं ग्रॉस वैल्यू एडेड या फिर सकल मूल्य वर्धन। और ये भी हो रहा है आपका किसमें, एक वित्तीय वर्ष में ही, तो ये हो गया आपका ग्रॉस वैल्यू एडेड। इसमें और भी बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को एक बेसिक समझाने के तौर पर ही क्या कर रहा हूं, यहां पर इसको डील कर रहा हूं, है ना। तो हमारे पास में एक क्या हो गया आपका ग्रॉस वैल्यू एडेड, सकल मूल्य वर्धन। तो अगर हम अपने सारी अर्थव्यवस्था के घटकों को आज देखें तो पिछले साल उनमें कुल मिलाकर के कितना सकल मूल्य वर्धन हुआ है, तो ये हुआ है सात दशमलव दो प्रतिशत का, 7.2% का क्या हुआ है यहाँ पर सकल मूल्य वर्धन हुआ है। और ये डेटा हमको कहाँ से मिला है, वही जो एनएसओ द्वारा हमने डेटा प्राप्त किया है उसी से ही ये रहा आपका 7.2% का, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या बात कर ली, जो जीडीपी है, जीडीपी किस साइड से दिखा रहा है आप लोगों को अर्थव्यवस्था की पिक्चर, जीडीपी दिखा रहा है मांग आधारित, कि कितनी मांग अर्थव्यवस्था में है, जबकि जीवीए जो है सकल मूल्य वर्धन, ये आपको क्या दिखा रहा है, आपूर्ति आधारित, आपूर्ति आधारित। अब हमने क्या किया है यहाँ पर, हमने मांग भी देख लिया, आपूर्ति भी देख लिया, लेकिन जीवीए में अभी तक हमने केवल क्या किया है, मूल्य वर्धन किया है। मतलब हमने इन्वेस्टमेंट किया है, हमने आ, जो कुछ भी किया, हमने सिर्फ एक मूल्य वर्धन किया है। लेकिन जब हम उस प्रोडक्ट को मार्केट में लेकर के आएंगे तो वो इस इस वाले वैल्यू में हमको नहीं मिलेगा। हमको क्या होगा, जो भी मूल्य वर्धन हुआ है हमारे प्रोडक्ट्स में, उसमें गवर्नमेंट लगाएगी क्या, टैक्सेस। गवर्नमेंट लगाएगी उसमें क्या, टैक्सेस। और कुछ ऐसे चीज होंगे जिनमें हमको क्या मिलेगा, सब्सिडीज भी मिलेंगी। तो जब किसी भी प्रोडक्ट में टैक्स लगता है तो उसका क्या होता है, वैल्यू बढ़ जाता है, मतलब उसका मूल्य बढ़ जाता है, उसका जो कॉस्ट होता है वो बढ़ जाता है। लेकिन जैसे ही उसमें सब्सिडीज मिलती हैं तब उसमें क्या हो जाता है, उसका मूल्य घट जाता है। तो अगर हम मांग की बात कर रहे हैं तो वो क्या है, जीडीपी। और मांग किसकी हम बात कर रहे हैं, final goods and services, final goods and services का प्राइस।
तो जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज हैं वो और कुछ नहीं है, यही जो आपका सकल मूल्य वर्धन हुआ है उसमें जब गवर्नमेंट के टैक्सेस को मिला करके उसके प्राइसेस बढ़ जाते हैं और सब्सिडीज को हटा करके उसकी जो प्राइस कम हो जाते हैं, वही कुल मिला करके हो जाता है आपका क्या, मार्केट प्राइस या फिर जीडीपी। तो ये है आप लोगों के पास में एक फॉर्मूला जिसमें हम सकल मूल्य वर्धन और सकल घरेलू उत्पाद के बीच में एक रिलेशन बता सकते हैं। क्या यहां तक हम लोग क्लियर हैं? मेरे हिसाब से हम लोग यहां तक क्लियर हैं। क्या हम एक बात और यहां पर देख सकते हैं? हमने बोल दिया है क्या, जो सकल घरेलू उत्पाद है, सकल घरेलू उत्पाद ये कैसा हो रहा है, सकल मूल्य वर्धन प्लस सरकार के क्या कर और माइनस सब्सिडी, ये है। अब हम ऐसा बोल सकते हैं क्या, जो आपका जीडीपी है, जीडीपी जीवीए से कब ज्यादा होगी, जीडीपी जीवीए से कब ज्यादा होगी, क्योंकि ये और ये दोनों घटक क्या है, स्थिर है। तो हम चेंज कर सकते हैं किसको, सरकार के कर को और सब्सिडी को। यदि ये जो आपका घटक है ये सरकार का कर माइनस सब्सिडी, अगर ये पॉजिटिव में रहा, मतलब धनात्मक रहा, तब ये क्या हो जाएगा, सकल मूल्य वर्धन बढ़ जाएगा या सकल घरेलू उत्पाद बढ़ जाएगा, बताइए। अगर सरकार के कर माइनस सरकार की सब्सिडी धनात्मक है, उस स्थिति में जो सकल मूल्य वर्धन है उसमें कुछ ना कुछ जुड़ेगा और सकल घरेलू उत्पाद क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। मतलब हमारे पास में एक हमको ये देखने को मिल रहा है यहां पर कि जब जीडीपी जीवीए से ज्यादा होता है, इसका मतलब है ये वाला घटक पॉजिटिव है या फिर धनात्मक है। और ये पॉजिटिव कब होगा, जब सरकार के कर बढ़ेंगे, जब सरकार कर ज्यादा लगाएगी और सब्सिडी कम देगी। मतलब जब टैक्स ज्यादा होगा और सब्सिडी कम होगी। ये सब बेसिक्स हैं आपकी अर्थव्यवस्था के, है ना। अभी हम लोग बहुत बहुत ओवरव्यू देखते हुए चल रहे हैं।
और वहीं पे हम ये कब बोलेंगे कि जीवीए, जीवीए कब ज्यादा होगा जीडीपी से, जस्ट इसका उल्टा कर देंगे, यानी कि जब क्या होगा आपका टैक्स जो है आपके सरकारी टैक्स, वो क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे सब्सिडी से। तो हमारे लिए फायदेमंद चीज कौन सी है? जब जीडीपी ज्यादा हो जीवीए से, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद ज्यादा हो सकल मूल्यवर्धन से, या फिर जब सकल मूल्यवर्धन ज्यादा हो सकल घरेलू उत्पाद से। ये आप लोगों के लिए एक टास्क है, आप लोग अपनी कॉपीज में ही अपना ये लिख करके बताएंगे हमको कि भाई हमारी अर्थव्यवस्था के लिए ज्यादा अच्छी चीज कौन सी है, सकल घरेलू उत्पाद का सकल मूल्यवर्धन से ज्यादा होना या सकल मूल्यवर्धन का सकल घरेलू उत्पाद से ज्यादा होना। ये पूरा का पूरा अभी तक का आप लोगों का कॉन्सेप्ट हो गया, कौन सा, जो हमारे पास में एनएसओ द्वारा डेटा रिलीज किया गया है वर्तमान में उसका, है ना। एनएसओ द्वारा जो डेटा रिलीज किया गया है उसके लिए आप लोगों को एक छोटा सा कॉन्सेप्ट दे दिया गया है, इकोनॉमिक्स का ये पार्ट है आपका। आगे चलते हैं हमारे दूसरे टॉपिक में, थोड़ा लंबा हो गया ये। ये वही चीजें हैं आपकी जीडीपी और जीवीए में संबंध जो अभी हमने देखा। अगर जीडीपी ज्यादा है जीवीए कम है, मतलब गवर्नमेंट के taxes are more than subsidies. वहीं जीवीए अगर जीडीपी से ज्यादा है मतलब गवर्नमेंट सब्सिडीज ज्यादा दे रही है और टैक्सेस कम ले रही है। तो मेन मेरा आप लोगों से पूछना यही ज्यादा है, आ, मतलब पूछने का मतलब यही है कि गवर्नमेंट जब टैक्सेस ज्यादा लेती है तो हमारी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी बात है, या जब सब्सिडीज ज्यादा देती है तब हमारी अर्थव्यवस्था के लिए ज्यादा अच्छी बात है। अब इसको डेटा को जारी करने वाला कौन है? एनएसओ यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। इसके बारे में भी थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। तो ये जो आपका नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है, इसका गठन किया गया है कब? 23 मार्च 2019 में। और इसका गठन किया गया है दो ऑफिसेस को मिला करके। मतलब पहले दो इंडिपेंडेंट ऑफिस हुआ करते थे, राष्ट्रीय प्रतिदर्श एवं सर्वेक्षण कार्यालय और केंद्रीय सांख्यिकीय कार्यालय, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस और सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। इन दोनों को मिला करके 2019 में बना दिया गया है क्या? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। ठीक है, और ये जो ऑफिस है ये काम करती है किसके अंडर में?
Ministry of statistics and plan implementation, यानी कि सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अंडर में। अब ये जो मिनिस्ट्री है इसके अंदर में दो इसके भाग हैं, एक सांख्यिकीय विंग है स्टैटिस्टिकल, और एक है आपके पास में प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन, मतलब कार्यान्वयन, कार्यक्रम कार्यान्वयन। तो ये दो विंग्स हैं। एक विंग आपका हो गया क्या, स्टैटिस्टिकल या फिर सांख्यिकीय। इस सांख्यिकीय जो आपका विंग है, पार्ट है, भाग है इस मंत्रालय का, उसके अंडर में सिर्फ एक ही ऑफिस है, कौन सा? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, जो हेड ऑफिस है। इसका ये मतलब नहीं है कि ये दोनों को बंद कर दिया गया है, ये दोनों काम कर रहे हैं। किसके अंडर में कर रहे हैं? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के अंडर में। राष्ट्रीय प्रतिदर्श एवं सर्वेक्षण संस्थान या फिर ऑफिस कार्यालय और केंद्रीय सांख्यिकीय कार्यालय, ये दोनों काम कर रहे हैं। और वहीं जो इसका प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन का विंग है उसके अंदर भी तीन अलग-अलग ऑफिसेस काम कर रहे हैं। ये है आपका 20 पॉइंट प्रोग्राम, 20 सूत्रीय कार्यक्रम, फिर दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर एंड प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग, बुनियादी ढांचा और परियोजना निगरानी। उसके बाद में तीसरा आ गया आपका member of parliament local area development scheme, sorry, संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना। तो ये आपका प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन का विंग हो गया, ministry of statistics and programme implementation. इसके बारे में भी एक इंफॉर्मेशन है कि ये 15 अक्टूबर सन 1999 को, 15 अक्टूबर सन 1999 को एक इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्री, स्वतंत्र मंत्रालय के रूप में अस्तित्व में आया। उसके पहले तक ये दो अलग-अलग मिनिस्ट्रीज थी, दो अलग-अलग मंत्रालय थे। एक आपका कौन सा, कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय, और दूसरा आपका था क्या, सांख्यिकीय मंत्रालय। पहले इन दोनों को किया गया क्या, सन 1999 में इन दोनों को मिला करके एक कर दिया गया प्रशासनिक रूप से। उसके बाद में इसके अंदर में बहुत सारी अलग-अलग चीजें चल रही थी, जैसे कि आपका national sample survey organisation office, फिर आपका सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, बीस सूत्रीय कार्यक्रम, ये सारी चीजें चल रही थी। फिर इनको दो अलग-अलग बाइफरकेट किया गया, एक स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन किया गया और दूसरा आपका क्या किया, प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन, मतलब सांख्यिकीय आपका भाग और फिर कार्यक्रम कार्यान्वयन का भाग बनाया गया। फिर उसके अंडर में इन लोगों को बाइफरकेट किया गया। फिर 2019 में क्या कर दिए, ये अलग-अलग ऑफिसेस को जोड़ करके नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस बोल दिया गया और बाकी तीनों जो कार्यक्रम चल रहे थे उनको किसमें शामिल कर दिया गया, प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन के इसमें शामिल कर दिया गया। आगे चलते हैं, एक रिपोर्ट हमारे पास में आई है जो इंटरनेशनल लेबर, लेबर ऑर्गेनाइजेशन, अंतरराष्ट्रीय लेबर संगठन के द्वारा हमारे एक डेटा आई है।
ठीक है, तो हमारे पास में एक डेटा आया है किसका, World International Organisation of Labour, International Labour Organisation का एक डेटा आया है जिसमें ये बोला गया है जो वर्ल्ड अनएम्प्लॉयमेंट रेट है या फिर विश्व का बेरोजगारी दर है वो घट गया है। कितना हो गया है, बहुत एक पॉइंट जीरो वन परसेंट का इसमें रिडक्शन आया है। पहले बोला जा रहा था कितना, फाइव परसेंट था, फाइव परसेंट हो गया जो दुनिया का अनएम्प्लॉयमेंट रेट है। लेकिन अभी जो डेटा आया है उसमें क्या बताया जा रहा है, फोर पॉइंट नाइन परसेंट होगी विश्व बेरोजगारी दर। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसका रीजन बस इंपॉर्टेंट है। रीजन ये इंपॉर्टेंट है, एक तो ये फोर पॉइंट नाइन वाला आंकड़ा इंपॉर्टेंट है, दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि इसका कारण क्या रहा, ये जो पॉइंट वन परसेंट की बेरोजगारी दर में कमी आई है उसका कारण क्या रहा। कारण है चीन, भारत और कुछ उच्च आय वाले देशों में बेरोजगारी दर में कमी आई है। मतलब चीन, भारत और कुछ उच्च आय वाले जो देश हैं, अमेरिका, कनाडा जैसे, ऑस्ट्रेलिया जैसे देश, उन्होंने अपने डेटा में बेरोजगारी दर कम होने का दावा किया है, जिसके कारण इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को अपने जो पहले के आंकड़ा थे उनको चेंज करना पड़ा है। फाइव परसेंट से घटा करके कर दिया गया है कितना, फोर पॉइंट नाइन। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं। आगे चलते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है और ये है आपका Agnibaan sorted, Agnibaan sorted one, very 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 important. ये अभी हाल में होने वाले जो Mains एग्जाम्स हैं उसमें भी इंपॉर्टेंट होगा और वन डे एग्जाम्स आगामी एक वर्षों में ये टू हंड्रेड परसेंट किसी ना किसी एग्जाम्स में आएगा ही आएगा। सबसे पहले बेसिक चीज आप लोग इसका फुल फॉर्म रट लेंगे, अग्निबान सॉर्टेड, ये लिखा आएगा एस कैपिटल ओ, फिर स्मॉल are, फिर बड़ा टी, फिर ई और डी। ये इस प्रकार से इसको लिखाया जाएगा क्योंकि ये क्या है, शॉर्ट फॉर्म बनाया गया है। इसका शॉर्ट फॉर्म बनाया गया है सब ऑर्बिटल टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर। तो ये आपका क्या है, it is world's first rocket with three D printed engine. मतलब थ्री डी प्रिंटेड इंजन वाला ये विश्व का पहला क्या है, रॉकेट होने वाला है। और इसको डेवलप किया गया है किसके द्वारा, अग्निकुल कॉस्मोस नामक एक स्पेस टेक स्टार्टअप है, स्पेस टेक स्टार्टअप है जो कहां पर बेस्ड है, चेन्नई में है। मतलब ये एक स्टार्टअप है, भारतीय प्राइवेट स्टार्टअप, जिसने विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड इंजन क्या किया है, बना दिया है। और इसका नाम क्या रखा गया है, Agnibaan sub orbital technological demonstrator sorted one. Full form hundred percent किसी ना किसी एग्जाम में आप लोगों को ये आएगा ही आएगा, ठीक है। अब इसके बाद में और कुछ इंफॉर्मेशन है, Launched from first private launch pad within Satish Dhawan Space Centre in Sriharikota, Andhra Pradesh. मतलब भारत का पहला प्राइवेट लॉन्च पैड है, भारत का पहला प्राइवेट लॉन्च पैड है। कहां पर? श्रीहरिकोटा में, जो आंध्र प्रदेश में है, जहां पर सतीश धवन स्पेस सेंटर है, वहां पर ही एक छोटा स्पेस दे दिया गया है किनको? अग्निकुल कॉस्मोस नामक एक कंपनी को, जो चेन्नई बेस्ड स्टार्टअप है, जिसने क्या किया है, अग्निबाण शॉर्टेड नामक एक रॉकेट तैयार किया है, जो क्या है, विश्व का पहला ऐसा रॉकेट है जिसमें थ्री डी प्रिंटेड इंजन लगा है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। ये जो इंजन है इसका नाम इन्होंने लिखा है क्या, अग्निलेट। इन्होंने अग्निलेट नाम रखा है इसका क्या, इंजन का। अब Agnibaan sorted is a customizable launch vehicle that could be launched in one और टू स्टेजेस। तो ये क्या हो गया आपका, एक स्टेज या फिर दो स्टेज में, वन और टू स्टेजेस में जो रॉकेट लॉन्च किया जा सकता है। ये क्या है, कस्टमाइजेबल है, मतलब हम अपनी क्षमताओं के हिसाब से, अपने कार्य के हिसाब से इसे एक स्टेज में भी लॉन्च कर सकते हैं, दो स्टेजेस में भी लॉन्च कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Agnibaan sorted, Agnibaan sub orbital technology demonstrated sorted one three, यह थ्री डी प्रिंटेड इंजन वाला दुनिया का पहला रॉकेट है। चेन्नई स्थित space tech startup Agnikul Cosmos, Agnikul Cosmos द्वारा विकसित किया गया है। भारत के आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के भीतर भारत का पहला निजी लॉन्च पैड भी क्या किया गया है, बनाया गया है, जहां से इस रॉकेट को लॉन्च किया गया है। इसके बाद में ये जो इंजन है इसका नाम क्या रखा गया है, अग्निलेट नाम रखा गया है। अग्निबाण सॉर्टेड एक कस्टमाइजेबल लॉन्च व्हीकल है जिसे एक या दो चरणों में लॉन्च किया जा सकता है। इसके बाद हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं वो है रे, आ, रेमल साइक्लोन। हाल ही में हमको पता है हमारा जो भारतीय पूर्वोत्तर का क्षेत्र है वहां पर एक साइक्लोन के कारण बेहद तबाही मची है, बेहद तबाही। तो वो साइक्लोन कौन सा है, साइक्लोन का कॉन्सेप्ट क्या है, ये हम लोग सब समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं व्हाट इज साइक्लोन रेमल। ये एक उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है। उष्ण कटिबंधीय यानी हमने अपने पिछले कुछ वीडियोस में देखा था जब हम अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन की बात कर रहे थे।
हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और tropic of Capricorn, tropic of Cancer यानी कि कर्क रेखा और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी कि मकर रेखा, इन दोनों के बीच में जो पूरा क्षेत्र होता है पृथ्वी का, है ना, इसको हम बोलते हैं क्या, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र या फिर ट्रॉपिकल रीजन। तो ट्रॉपिकल रीजन में आने वाला एक साइक्लोन है कौन सा, रेमल साइक्लोन। इसका जो शाब्दिक अर्थ होगा वो है क्या, रेत या फिर सैंड। और शाब्दिक अर्थ किसमें, अरेबिक भाषा में, अरबी भाषा में। और ये जो रेमल नाम है इसको देने वाले कंट्री कौन है, ओमान ने दिया है। साइक्लोन का नॉमेनक्लेचर जो होता है उसकी एक पूरी क्या होती है, प्रोसेस होती है, उसको भी किसी वीडियो में क्लियरली समझा दिया जाएगा। अब इसने क्या किया है, it created havoc in West Bengal, Assam, Meghalaya, Mizoram and parts of Bangladesh, है ना। तो पूर्वोत्तर का क्षेत्र जो हमारा है वहां पर इसने तबाही, भारी तबाही मचाई है। अब देखते हैं स्टॉर्म सर्जेस एंड टोपोग्राफी। बार बार ये जो आपका बंगाल की खाड़ी है, जो बे ऑफ बंगाल है आपका, है ना, जो आपका क्या है, बे ऑफ बंगाल है, यहाँ पर बार बार क्या आते हैं, तूफान आते हैं, साइक्लोन्स आते हैं। तो ऐसा क्यों होता है कि ये जो आपका क्षेत्र है बे ऑफ बंगाल, यहाँ इतना बार बार क्यों तूफान आते हैं, ये हम लोगों को जानना है, है ना। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। Year after year the Bay of Bengal, world's largest bay, covering an area of इतना square kilometre, is one of the most cyclone prone regions of earth according to research published by Doctor Jeff Masters, hurricane scientist and meteorologist, <clears throat> hurricane scientist and meteorologist who documents extreme weather uh, extreme weathers in Yale Climate Connections platform. 22 of 30 deadliest tropical cyclone in world history have been recorded in Bay of Bengal and during past two centuries. मतलब पिछले 200 सालों में जो पृथ्वी पर 30 सबसे खतरनाक उष्णकटिबंधीय आपके चक्रवात आए हैं, उनमें से 22 जो हैं ये बंगाल की खाड़ी में आए हैं। ये बोलना है किनका, जेफ मास्टर्स नामक एक आपके क्या है, साइंटिस्ट हैं और एक मीटियोरोलॉजिस्ट हैं, मतलब ये क्या है, आ, मौसम वैज्ञानिक हैं, जिनका ये बताना है, इन्होंने बताया है कि 30 में से जो 22 हैं डेडलीस्ट ट्रॉपिकल साइक्लोन्स वो कहाँ पर आए हैं, बंगाल की खाड़ी में। इसका रीजन भी इन्होंने बताया है। <clears throat> इसका रीजन हो जाएगा आपका।
बंगाल की खाड़ी में बड़े तूफान लहरें उठती रहती हैं। इसका एक कारण इसकी फनल जैसी आकृति और स्थल आकृति है, जहां तट से काफी दूर तक यह उथली है। इस अनूठे भौगोलिक आकृति ने इस क्षेत्र को विश्व इतिहास की कुछ सबसे घातक आपदाओं का क्या बना दिया गया है, गवाह बना दिया है। तो जैसे हम इस पूरे के पूरे क्षेत्र को देखते हैं, है ना, अगर ये हमारा क्या है, महान देश भारत, ये हमारा महान देश क्या है, भारत है। ये है आपका अरब सागर, अरेबियन सी, और यहाँ पर आपको द्वीप समूह मिलेंगे कौन से, लक्षद्वीप। और वहीं यहाँ पर है आपका बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल, और यहाँ पर आपको मिलेंगे अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अब ये जो आपका पर्टिकुलर क्षेत्र है, कौन सा, ये वाला क्षेत्र, ये वाला पूरा क्षेत्र, ये जो क्षेत्र है ये आपका एक फनल के रूप में, चाड़ी जिसे कहा जाता है छत्तीसगढ़ में, फनल के रूप में एक दिखने को हमको मिलता है। यानी कि इस तरफ की हवाओं को ये कहीं ना कहीं अपने पास में खींचता है। फनल यानी हमको पता है ना फनल क्या होता है, जब हमें अपनी गाड़ी में पेट्रोल वगैरह डालना होता है तो इस तरफ से हम पोर करते हैं, फिर ये इस तरह से इसको डायरेक्ट करता है और यहाँ से हमारे गाड़ी में पेट्रोल डल जाता है। जब हमारी गाड़ियों में पेट्रोल खत्म हो जाता है उस समय की ये कहानी है। तो इसे हम बोलते हैं क्या, फनल। क्योंकि बे ऑफ बंगाल जो है, बंगाल की खाड़ी जो है, इसका स्वरूप कुछ एक किसके जैसा हो जाता है, इन्वर्टेड फनल की तरह हो जाता है। तो इस तरफ जो भी आपकी साउथ वेस्ट मानसून की जो हवाएं होती हैं, ट्रेड विंड्स होते हैं, इन सभी को ये अपने और क्या करता है, कहीं ना कहीं खींचने का काम करता है। और साथ साथ ये जो आपका पूरा तटीय क्षेत्र है, बांग्लादेश से लेकर के उड़ीसा और ये आपका आंध्र प्रदेश, इस साइड का ये जो पूरा तटीय क्षेत्र है ये काफी शैलो है, मतलब यहाँ गहराई ज्यादा नहीं है। यहाँ पर गहराई ज्यादा ना होने के कारण यहाँ की जो मिट्टी है ये मिट्टी भी थोड़ी कमजोर हो जाती है, जिसके कारण ये पूरे क्षेत्र में यहाँ पर गहराई ज्यादा ना होने के कारण मिट्टी क्या हो जाती है, कमजोर हो जाती है, पेड़ पौधे बहुत ज्यादा नहीं मिल पाते हैं और इसलिए जो भी तूफान आता है वो यहाँ से मिट्टी उठाते हुए पूरा का पूरा एंटर कर जाता है कहाँ, हमारे नॉर्थ ईस्ट बंगाल और उड़ीसा साइड के क्षेत्रों में। और इसलिए यहाँ पर बहुत ज्यादा क्या होती है, भारी तबाही हमको देखने मिलती है। बहुत जनरलाइज्ड वे में हम लोग पढ़ रहे हैं, जियोग्राफी का पार्ट है, हमारे जो रेगुलर बैचेस चलते हैं ज्योग्राफी की, उसमें हम इसको काफी डेप्थ में डील करते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट बनता है। यहाँ पर जो बांग्लादेश और हमारा गंगा के जो निचले मैदान है उस साइड में, ये सारा पूरा का पूरा हमारा भारतीय भूगोल का पार्ट है। current affairs के हिसाब से जो हमको समझना है, क्योंकि यहाँ पर एक फनल नुमा आकृति बन रही है बंगाल की खाड़ी में, ऊपर से जो ये तटीय क्षेत्र है ये बहुत शिथिल है, ज्यादा गहरा नहीं है, शैलो है। इसके कारण यहाँ पर बार बार क्या होता है, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आते हैं वो खतरनाक रूप ले लेते हैं। ट्रॉपिकल साइक्लोन्स पूरे ट्रॉपिकल एरिया में आते हैं, लेकिन यहाँ का क्या कर लेते हैं, खतरनाक रूप ले लेते हैं। वर्तमान में जो ट्रॉपिकल साइक्लोन आया है उसका नाम क्या है, रेमल। और ये रेमल क्या है, शाब्दिक अर्थ इसका होता है क्या, सैंड। किसमें, अरबी भाषा में, अरेबिक में। और इसका नाम किसने दिया है, ओमान नामक एक देश ने दिया है। इतना क्लियर है क्या हम लोगों को? बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं। The Bay of Bengal is prone to largest storm surges. It is part of funnel-like shape and topography where it is shallow for a large distance from the coast. This unique geographical shape has contributed to region witnessing some of the deadliest disasters in the world. मतलब यहाँ का आपका क्या, एक तो स्थल आकृति जो टोपोग्राफी है वो, और दूसरी जो फनल नुमा यहाँ पर आकृति बनती है बे ऑफ बंगाल में, ये मेजर रीजन है यहाँ पर बार बार डेडली जो डिजास्टर होते हैं उसका। साइक्लोन और एंटी साइक्लोन के बीच का डिफरेंस आप लोग पढ़ करके रखेंगे, ये आप लोगों का टाइप, आप लोगों का टास्क होगा। साइक्लोन और एंटी साइक्लोन क्या होते हैं, कौन सा वो चक्रवात होता है जिसके बीच में लो प्रेशर होता है और बाहर में हाई प्रेशर होता है, कौन सा चक्रवात है जिसके बीच में हाई प्रेशर होता है और बाहर में लो प्रेशर होता है, कौन सा साइक्लोन है जो उत्तरी गोलार्ध में क्लॉकवाइज घूमता है और दक्षिणी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, और जस्ट इसका उल्टा कौन सा साइक्लोन है या फिर एंटी साइक्लोन है जो उत्तरी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज घूमता है और दक्षिणी गोलार्ध में कैसा घूमता है, आपका क्लॉकवाइज घूमता है। ये सारी चीजों को आप लोग पढ़ लेंगे। आगामी जो भी आपका एग्जाम एक दो महीनों में होने वाला होगा उसमें ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, प्लस Mains के लिए तो बेहद इंपॉर्टेंट है। एक आप लोगों को ओवरव्यू यहाँ पर दे ही दिया जाए क्योंकि आप लोगों का Mains होने वाला है। एक होता है साइक्लोन, एक होता है एंटी साइक्लोन, ठीक है। ये जो साइक्लोन होता है, हमको एक कॉन्सेप्ट पता है, जो एयर होती है, हवा या हम बोले वायु, ये उच्च दाब के क्षेत्र से, हाई प्रेशर एरिया से किस तरफ मूव करती है? निम्न दाब वाले क्षेत्र में, low pressure area. Low pressure area कैसे जनरेट होता है, हाई प्रेशर एरिया कैसे जनरेट होता है, सब बाद का विषय है। अभी बस ये समझिए, ये जो वायु होती है ये लो प्रेशर एरिया में जाती है, हाई प्रेशर एरिया से किधर जाती है? हाई प्रेशर एरिया से लो प्रेशर के क्षेत्र में जाती है वायु, ठीक है। अब ये जो साइक्लोन होता है ये आपका लो प्रेशर क्षेत्र होता है, जिसके चारों तरफ क्या बन जाता है आपका हाई प्रेशर, उच्च दाब, है ना। तो मतलब ये जो हाई प्रेशर एरिया वाले आपके साइक्लोन हैं, ये कैसा मूव कर रहे हैं? लो प्रेशर की ओर इसको सेटिस्फाई करने के लिए मूव करते हैं। और वहीं जो एंटी साइक्लोन होता है वो होता है आपका हाई प्रेशर सेंटर में और बाहर में हो जाता है क्या? Low pressure. तो ये उल्टा आपका इस प्रकार से सेटिस्फाई करने की कोशिश करता है। तो पहला सवाल तो यहाँ पे यही हो गया, जो साइक्लोन होता है उसके सेंटर में क्या होता है? लो प्रेशर एरिया होता है। एंटी साइक्लोन जो होता है उसके सेंटर में क्या होता है? हाई प्रेशर एरिया होता है। इसके बाद में हमारे पास में उत्तरी गोलार्ध या फिर नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और दूसरा दक्षिणी गोलार्ध या फिर साउदर्न हेमिस्फेयर। इसमें ये जो साइक्लोन्स होते हैं अलग-अलग तरीके से घूमते हैं। जो आपका उत्तरी, उत्तरीय गोलार्ध है, यानी कि अगर हम अपने पृथ्वी को भूमध्य रेखा के आधार पर दो बराबर हिस्सों में हम क्या कर दें, बांट दें, अगर ये हमारी पृथ्वी है और ये भूमध्य रेखा है, तो ये हो गया आपका उत्तरीय गोलार्ध और ये हो गया आपका दक्षिणी गोलार्ध, है ना। तो उत्तरीय गोलार्ध में जब साइक्लोन आएगा तो वो एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, जबकि वही जो आपका दक्षिण है यहां पर आएगा यही साइक्लोन, तो ये कैसा हो जाएगा? क्लॉकवाइज। इसके बाद में जो एंटी साइक्लोन है ये जब आपका उत्तरी गोलार्ध में आएगा तो ये हो जाएगा क्लॉकवाइज, और जब दक्षिणी गोलार्ध में चला जाएगा तब ये हो जाएगा कैसा? एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब कुछ हमारे पास में चर्चित व्यक्ति हैं जो हाल फिलहाल में न्यूज में बने हुए हैं, उनके बारे में बहुत जल्दी जल्दी हम लोग देखते हैं और आगे बढ़ते हैं, है ना।
तो सबसे पहले हैं हमारे पास में उत्तर प्रदेश की आरती। आरती नामक महिला है उत्तर प्रदेश में, इन्हें हाल ही में Amal Clooney women empowerment award दिया गया है। मतलब इन्हें क्या दिया गया है? अमाल क्लूनी महिला सशक्तिकरण पुरस्कार दिया गया है। और इनका ये पुरस्कार जो है ये किसके द्वारा मिला है? ये मिला है आपके इंग्लैंड के जो किंग्स किंग चार्ल्स थ्री हैं, किंग्स चार्ल्स तृतीय, उनके हाथों ये पुरस्कार इन्हें मिला है। तो ये कौन है? आरती हैं। ये 18 वर्षीय एक पिंक ई रिक्शा ड्राइवर हैं जो उत्तर प्रदेश की मिशन शक्ति, उत्तर प्रदेश में एक मिशन शक्ति नामक स्कीम चलाई जा रही थी जिसके माध्यम से महिलाओं के सशक्तिकरण एवं रोजगार उन्नयन के लिए उन्हें क्या दिया गया था? ई रिक्शा दिए गए थे। और इस ई रिक्शा को इन्होंने अपनाया। 18 वर्षीय ये महिला है आरती, और महिला सशक्तिकरण में एक बहुत अच्छा उदाहरण देने के लिए इन्हें क्या दिया गया है? Amal Clooney women empowerment award दिया गया है। अगली जो हमारे पास में है वो है मेजर राधिका सेन। ये संयुक्त राष्ट्र के सैन्य gender advocacy of the year award से इन्हें घोषित किया गया है, सम्मानित किया गया है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा आप लोगों के लिए, United Nations military gender advocacy award 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। ये पूरे साल भर होने वाले जो एग्जाम्स हैं उनमें वन डे एग्जाम्स में आप लोगों को ये टकराएगा, है ना। और ये क्या करता है ये अवार्ड? यह पुरस्कार संयुक्त राष्ट्र शांति अभियानों में लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने में उनके उत्कृष्ट योगदान को क्या देता है? एक बूस्ट देता है, है ना, मान्यता प्रदान करता है। ठीक है, तो ये कौन है? मेजर राधिका सेन। तीसरे हमारे पास में है पूर्णिमा श्रेष्ठ। अब ये कौन है? ये माउंटेनियर है फ्रॉम नेपाल। इन्होंने एक ही सीजन में तीन बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करके क्या किया है? एक रिकॉर्ड सेट किया है। तो पूर्णिमा श्रेष्ठ ने क्या किया है? एक ही सीजन में तीन बार माउंट एवरेस्ट चढ़ करके क्या किया है? चढ़ाई करके रिकॉर्ड सेट किया है। ये बिल्कुल खास इंपॉर्टेंट नहीं है। आगामी केवल एक से डेढ़ महीनों के अंदर में जो एग्जाम्स होंगे उनमें ये इंपॉर्टेंट होंगे। लिथुआनिया के नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं गीतानास नौसेडा। गीतानास नौसेदा नामक व्यक्ति हैं जिन्हें लिथुआनिया का क्या बनाया गया है? नया प्रेसिडेंट बनाया गया है। छत्तीसगढ़ के एग्जाम्स में बिल्कुल काम का नहीं है, बहुत वाइल्डली किसी वन डे एग्जाम में पूछा जा सकता है, वो भी केवल जून और जुलाई में होने वाले एग्जाम्स में। उसके बाद ये किसी काम का हमारे लिए नहीं रह जाएगा। आगे चलते हैं, सेम ये भी वही है। चैड रिपब्लिक के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं अलामाया हलीना, अल्लाह माया हलीना को। वही जून और जुलाई में काम आएगा, उसके बाद किसी काम का नहीं आएगा। देख लिए रहिएगा, एक बार नजरों के सामने से गुजरेगा तो शायद हम एग्जाम में इसका यूज कर ले, बाकी कोई काम का नहीं है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रमेश बाबू प्रज्ञानंदा, रमेश बाबू प्रज्ञानंद जो हैं हमारे भारत के सबसे बेहतरीन क्या है, चेस प्लेयर हैं, और इन्होंने world number one Magnus Carl, Carlsen को फिर से क्या कर दिया है, हरा दिया है। लेकिन इन्होंने ये पहली बार इसे क्लासिक टूर्नामेंट में हराया है। क्लासिक टूर्नामेंट में पहली बार मैग्नस कार्लसन को हराया है किसने, रमेश बाबू ने। तो आप लोगों के लिए ये तो इंपॉर्टेंट है ही है। इंपॉर्टेंट ये है कि क्लासिकल इवेंट क्या होता है चेस का। दो नंबर का डायरेक्ट क्वेश्चन Mains में आप लोग उम्मीद कर सकते हैं। What does classical event in chess means. तो चेस का जो क्लासिकल इवेंट होता है वो टाइम बाउंड इवेंट नहीं होता है। मतलब चेस का वो प्रतिस्पर्धा जिसमें समय सीमा ना हो उसे हम बोलते हैं क्लासिकल इवेंट, है ना। तो रमेश बाबू प्रज्ञानंदा ने किसको हराया है, मैग्नस कार्लसन, जो अभी वर्तमान में वर्ल्ड नंबर वन है। डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल हमारे लिए किसी काम के फिलहाल नहीं है, मतलब ये जो फैक्ट है ये हमारे काम का नहीं है, current affairs में है, इसलिए थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। He has become the first former US president to be convicted of a crime, मतलब किसी अपराध के लिए दोषी ठहराया जाना, किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए जाने वाले अमेरिका के पहले पूर्व राष्ट्रपति बन गए हैं। मतलब आज तक के कोई ऐसे राष्ट्रपति नहीं रहे हैं जिन्हें किसी भी मामले में दोषी ठहराया गया हो। केसेस चले हैं, बाद में बरी हो गए, लेकिन इन्हें दोषी ठहरा दिया गया है। और वो भी किसके लिए, 2016 से पहले एक पॉर्न स्टार को हश मनी देने के लिए। मतलब शायद इनका संबंध रहा हो उस पॉर्न स्टार के साथ में, और ये बाद में उसे अ, 2016 के चुनाव में वो उनको अपनी छवि खराब होती हुई नजर आ रही होगी। तो हश मनी क्या होता है, हश मनी मतलब शांत रहने के लिए जो पैसा दिया जाता है उसे हश मनी बोला जाता है। कुछ भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे बढ़ते हैं। बृहद सोम, ये है वेरी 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 इंपॉर्टेंट हमारे एग्जाम के लिए। अब बृहद सोम हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि ये भारतीय मूल के क्या है, फ्लोरिडा में रहने वाले 12 वर्षीय एक व्यक्ति हैं, बालक हैं, जिन्होंने Scripps national spelling bee competition जीत लिया है। फ्लोरिडा का जो राष्ट्रीय स्पेलिंग बी कंपटीशन होता है उसे इन्होंने जीत लिया है, कि इन्होंने बृहद सोम ने। और ये क्या है, इसका नाम क्या है, Scripps national spelling bee competition. बहुत इंपॉर्टेंट है, आगामी एक वर्षों तक यहां से आप लोगों के लिए क्वेश्चन बन सकते हैं।
इसके बाद में कुछ हमारे पास में प्लेसेस हैं जो चर्चित स्थल रहे हैं, जैसे केरल है। Kerala become the first state to include artificial intelligence to its curriculum from class seventh itself. मतलब केरल हमारे भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने कृत्रिम जो आपकी बुद्धिमत्ता है या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसको क्या कर लिया है, अपने करिकुलम में शामिल कर लिया गया है। केरल हो गया है कौन सा, कक्षा सातवीं से ही अपने पाठ्यक्रम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को शामिल करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है कौन, केरल, है ना। और इसे इसने सूचना और संचार प्रौद्योगिकी विषय विषय के अंतर्गत शामिल किया है, यानी कि it is included under the information and communication technology subject. आगे चलते हैं, दूसरा है श्रीहरिकोटा, जो कि कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में स्थित है। और क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडिया का पहला प्राइवेट लॉन्च पैड, भारत का पहला निजी जो आपका रॉकेट लॉन्च पैड है वो कहाँ स्थित है, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में। और ये किसका है, अग्निकुल कॉस्मोस का, जैसा कि हमने देखा। और इन्होंने ही क्या बनाया है, अग्नि बाण सॉर्टेड, है ना, सब ऑर्बिटल टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर वन। ये है आपका पूरी दुनिया का पहला ऐसा रॉकेट जिसमें थ्री डी प्रिंटेड इंजन लगा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, जैसलमेर राजस्थान, यहाँ पर डेजर्ट नेशनल पार्क है। तो आगामी जो दो महीने आपके एग्जाम्स होंगे, जून जुलाई और अगस्त, तीन महीने तक के, उसके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि डेजर्ट नेशनल पार्क आपके भारत देश में कहाँ पर स्थित है, है ना। तो ये है आपका कहाँ पर, जैसलमेर में, जो कि राजस्थान में है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि गोडावन या फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड दोनों एक ही पक्षी का नाम है, जो क्या है, राजस्थान की राजकीय पक्षी है। उसकी एक जनगणना की गई है जिसमें यह बताया गया है ये एक विलुप्त प्राय प्रजाति है, एंडेंजर्ड क्या है, स्पीशीज है। और ये 2022 में इनकी संख्या 42 थी, जो कर जो बढ़ करके हो गई है कितनी, चौसठ हो गई है। तो ये एक अच्छी खबर है हमारे लिए, है ना। तो ये क्या है आपका, गोडावन नामक पक्षी है जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से भी जाना जाता है, गोडावन या फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। और राजस्थान की क्या है, ये राजकीय पक्षी है। अब हमारे पास में कुछ रिपोर्ट्स हैं, आ, ये है women in leadership in corporate India, मतलब जो कॉरपोरेट हमारा भारत है उसमें महिलाओं को नेतृत्व कैसा मिल रहा है, है ना, ये हमको देखना है। मतलब इसमें हो क्या रहा है, जो उच्च आपके नेतृत्व करने वाले जो संस्थान है या फिर पोस्ट्स हैं, डेजिग्नेशंस हैं, उसमें विमेन का रोल बढ़ रहा है, प्रतिनिधित्व बढ़ रहा है। पहले ऐसा होता था जो लीडरशिप रोल्स होते थे वो ऐसा प्रेफर किया जाता था मेल्स को, लेकिन एक बहुत ही जबरदस्त इसमें शिफ्ट देखने मिल रहा है। और जो लीडरशिप रोल्स होते हैं, बड़े-बड़े उच्च पायदान होते हैं कॉर्पोरेट इंडिया के कंपनियों के, उनमें अब महिलाओं को शामिल किया जा रहा है। तो यहाँ पर महिलाओं का सशक्तिकरण हमें प्रत्यक्ष रूप से देखने मिल रहा है। महिलाओं की मेहनत जो उन्होंने कंटिन्यूअसली इतने सालों से कर रहे हैं, उसका रिजल्ट अब फाइनली हमें देखने मिल रहा है। तो ये एक रिजल्ट हमें मिला है जिसमें ऑल कैटेगरी की जो कंपनीज है, मतलब जितनी भी कैटेगरीज की कंपनीज हैं, उन सभी में लीडरशिप रोल में पिछले सात साल में चार दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है महिलाओं की, चार दशमलव चार प्रतिशत की। मतलब जो 2016 तक में महिलाओं का प्रतिभागी था या फिर लीडरशिप रोल में जो योगदान था वो 18.8 प्रतिशत महिलाएं ही थी कुल लीडरशिप रोल्स में, लेकिन जो 2024 है उसमें कितने हो गई हैं, तेईस दशमलव दो प्रतिशत बढ़ गई हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि जो आपका नेतृत्व करने वाली, शीर्ष नेतृत्व करने वाले पद हैं, उसमें चार दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है। कैसे? 2016 में केवल 18.8 प्रतिशत महिलाएं ही नेतृत्व करने वाले पदों में हुआ करती थी, अब वो कितनी हो गई हैं, तेईस दशमलव दो प्रतिशत हो गई हैं, यानी कि चार दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि हो गई है। और ये जो रिपोर्ट है ये किसके द्वारा आया है? एक आपका लिंक्ड इन और क्वांटम हब, ये दो आपकी क्या है, फर्म्स हैं जिन्होंने कंबाइन करके संयुक्त एक रिपोर्ट जारी की है। इसके बाद में हमारे पास में इस जो आपका रिपोर्ट है इसका नाम क्या है? इसका नाम है women leadership in corporate India. Corporate India में नेतृत्व में महिलाएं, कॉर्पोरेट इंडिया के नेतृत्व में महिलाएं, ये है आपका इसका क्या नाम है ना। इसके बाद में हमारे पास में आ गया क्या, water for shared property prosperity, ये भी आपका एक रिपोर्ट है। इसके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल में हमें जानने की जरूरत नहीं है, हमें बस ये जानना है कि ये जो वाटर फॉर शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी है इसका रिलीज किसने किया है? ये किया है वर्ल्ड वाटर काउंसिल, यानी कि विश्व जल परिषद ने अपने क्या दसवें फोरम में, मतलब अपनी दसवीं मीटिंग में विश्व आपका आ, जल परिषद ने अपने दसवें सम्मेलन में जो कहा हुआ है बाली इंडोनेशिया में, इन्होंने एक रिपोर्ट जारी जारी की है जिसमें क्या बता, जिस रिपोर्ट का नाम क्या है, वाटर फॉर शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी, साझा समृद्धि के लिए जल, है ना। और इसमें इन्होंने दोनों ही चीजें बताई हैं कि पानी का संकट कहाँ कहाँ पर है, वाटर शॉर्टेज कहाँ कहाँ पर है, इसे किस तरीके से ओवरकम किया जा सकता है।
और यहाँ पर हमें क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे, इन सब चीजों को इसमें बताया गया है। हमारे लिए जो हमारे छत्तीसगढ़ के एग्जाम्स होंगे उनके लिए इंपॉर्टेंट बस ये है, वर्ल्ड वाटर काउंसिल का दसवां अधिवेशन कहाँ हुआ? तो बाली में हुआ। और यहाँ पर जो रिपोर्ट जारी किया गया उस रिपोर्ट का नाम क्या है? वाटर फॉर शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी या फिर साझा समृद्धि के लिए जल। अगला देखते हैं हमारे पास में स्पोर्ट्स में हमारे पास में कुछ इंफॉर्मेशन है, जैसे कि सबसे पहला है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हाल ही में क्या हो गया है, शुरू हो गया है। मतलब आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल द्वारा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में वर्ल्ड कप की शुरुआत पहले जून 2024 से कर दी गई थी, जो भारतीय समय अनुसार दो जून से शुरू हुई है। पहली बार है जब 16 टीम्स के ज्यादा 16 टीम से ज्यादा इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं, मतलब आज तक की सबसे ज्यादा टीम्स पार्टिसिपेट कर रही हैं। और ये टोटल कितनी टीम्स हैं? बीस टीम्स हैं। ये जो आईसीसी आपका टी ट्वेंटी है इसका कौन सा संस्करण होगा? ये नौवां संस्करण होगा। बहुत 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 इंपॉर्टेंट। ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। बीस टीम्स इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं, नौवां सीजन है और ग्यारह इसमें से जो टीम्स हैं वो फुल मेंबर कंट्रीज हैं, मतलब जो आईसीसी के फुल मेंबर कंट्रीज हैं वो ग्यारह टीम्स हैं और नौ टीम्स जो हैं वो एसोसिएट कंट्री की टीम्स हैं। ये सारे फैक्ट्स आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हैं, वही चीजें हैं। इसके बाद में आप लोगों के लिए जो ओवरऑल हमारे पास आईसीसी के टोटल टीम्स हैं उसमें बारह जो टीम्स हैं वो कौन सी हैं? फुल मेंबर्स हैं, पूर्ण सदस्य हैं, और जो चौरानवे देश हैं एसोसिएट मेंबर्स हैं, है ना। तो ये आप लोगों को बताना है कि कौन सा ऐसा फुल मेंबर नेशन है जो इस बार के आईसीसी टी ट्वेंटी में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, क्योंकि हमारे पास कुल कितने सदस्य हैं? बारह हैं, लेकिन खेल कितने रहे हैं? ग्यारह लोग खेल रहे हैं जो फुल मेंबर्स हैं, है ना। Full members are the governing bodies for cricket of country recognized by ICC और nations associated for cricket purposes or geographical area from which representative teams are qualified to play official test matches. मतलब जो फुल मेंबर्स हैं उनका डेफिनेशन क्या है? ऐसे देश या फिर ऐसे भौगोलिक क्षेत्रफल की टीमें जिन्हें आधिकारिक टेस्ट मैच खेलने का अलाउ हो आईसीसी के माध्यम से, उन्हें हम बोलते हैं क्या? आपके फुल मेंबर्स। और ऐसे कितने हैं? बारह हमारे पास में सदस्य हैं। इस बार का जो टी ट्वेंटी कराने का जिम्मेदारी है वो दो देशों के ऊपर मेजबानी है उसकी, एक अमेरिका है और दूसरा वेस्ट इंडीज है। अमेरिका में सोलह मैचेस होंगे, वेस्ट इंडीज में थर्टी नाइन मैचेस होंगे। टोटल मैचेस आपके होने वाले हैं पचपन मैचेस, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और ये पहली बार है जब अमेरिका किसी आईसीसी टूर्नामेंट को क्या करने वाला है, होस्ट करने वाला है, मेजबानी करने वाला है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। इसके बाद में एक हमारे लिए और इंपॉर्टेंट ये है स्टॉप क्लॉक रूल। अभी तक जो हमारे टी ट्वेंटी में इंपॉर्टेंट है उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज है तो वो है स्टॉप क्लॉक रूल। पहली बार जो टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप होने वाला है उसमें हम स्टॉप क्लॉक रूल देखेंगे। और ये स्टॉप क्लॉक रूल क्या है? ये स्टॉप क्लॉक रूल ये बोलता है कि आपका जो बॉलिंग टीम होगी वो एक ओवर को खत्म करने के बाद 60 सेकंड के अंदर अंदर दूसरा ओवर शुरू कर देगी। ये है आपका स्टॉप क्लॉक रूल। अगर उसने ऐसा नहीं किया तो अंपायर उसे क्या देगा? वार्निंग देगा। पहली वार्निंग देगा, दूसरी वार्निंग देगा, लेकिन जैसे ही तीसरी वार्निंग उस टीम को पड़ी, बॉलिंग बॉलिंग वाले टीम को, तीसरी वार्निंग के साथ साथ उन्हें पांच रन्स का पेनल्टी भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। मतलब सामने वाली जो बैटिंग टीम होगी उन्हें पांच रन एक्स्ट्रा दे दिए जाएंगे अगर इस स्टॉप क्लॉक रूल का क्या हुआ, उल्लंघन हुआ तो। यह पहली बार है जब अमेरिका किसी आईसीसी टूर्नामेंट की मेजबानी कर रहा है, देख लिया हमने। अब फॉर्मेट इसका क्या है? टोटल 55 मैचेस होने हैं, चार ग्रुप्स होने हैं पांच पांच के, मतलब एक ग्रुप ए, बी, सी और डी, और इसमें सब में कितने कितने सदस्य होंगे? पांच पांच सदस्य, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच। अब ये चार जो टीम्स ग्रुप्स होंगी सब में पांच पांच होंगे। इनके जो टॉप टू होंगे, इनके जो टॉप टू होंगे सभी के सभी, इन टॉप टू को क्या बोला जाएगा? इनको बोला जाएगा आपका सुपर एट राउंड में ये लोग सभी के सभी क्या होंगे, पार्टिसिपेट करेंगे। और यहां से जो आठ टीमें निकलेंगी उनको फिर से ग्रुप ए और ग्रुप बी में बांट दिया जाएगा, दो ग्रुपों में। और इन दोनों में फिर ये यहां से दो टीमें निकल करके आएंगी, ग्रुप ए से कोई एक टीम जीतेगी, ग्रुप बी से फाइनली कोई एक टीम जीतेगी। इन दोनों के बीच में क्या होगा, फाइनल का मैच रखा जाएगा। ठीक है, तो ये आप लोगों का पूरा का पूरा फॉर्मेट होगा। पचपन मैच होंगे, चार ग्रुप्स होंगे, पांच टीमों के। Top T top two teams of each group will qualify for super eight round. Super eight will be divided into two groups. Top two teams of each group will play semifinal. मतलब ए का वन टू और बी के वन टू, इन दोनों के बीच में क्या होगा, सेमीफाइनल होगा। फिर जो जीतेंगे उनके बीच में क्या होगा, फाइनल मैच होगा। तो ये आपका प्रारूप हो जाएगा। इसके बाद में स्पेशल क्या है इसके विषय में, अमेरिका, युगांडा और कनाडा, अमेरिका, युगांडा और कनाडा, ये तीन ऐसे देश हैं जो पहली बार किसी आईसीसी का क्या कर रहे हैं, वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जबकि क्या हो रहा है यहां पर, तो जो आपका अमेरिका, युगांडा और कनाडा है, ये पहली बार क्या कर रहे हैं, इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसी भी आईसीसी के वर्ल्ड कप टूर्नामेंट में। जबकि एक स्ट्राइकिंग बात यह है कि जो पहला इंटरनेशनल क्रिकेट कंपटीशन रहा, मतलब अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट प्रतिस्पर्धा जो पहली हुई थी, वो अमेरिका और कनाडा के बीच में हुई थी 1844। उसके बाद भी मतलब पहली बार जो आपका अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्पर्धा हुई है वो अमेरिका कनाडा के बीच में हुई है 1844 में। उसके बाद से लेकर के आज तक में कभी अमेरिका और कनाडा ने आईसीसी का कोई वर्ल्ड टूर्नामेंट नहीं खेला। ये पहली बार है जब ये लोग क्या करने वाले हैं, इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। दूसरा हमारे पास में जो इंफॉर्मेशन है वो आपका तीरंदाजी विश्व कप से है। हमारा जो तीरंदाजी का विश्व कप हुआ वो वर्तमान में कहां पर हुआ? दक्षिण कोरिया में हुआ। महिला जो कंपाउंड टीम है इंडिया की, उसने क्या किया है, विश्व कप का जो स्टेज टू है स्पर्धा, उसमें स्वर्ण पदक जीता है। इस बार का जो तीरंदाजी का विश्व कप है वो चार चरणों में होने वाला है, फोर स्टेजेस में होने वाला है। पहला जो चरण था वो चाइना के शंघाई में हो गया, वहां पर भी हमारी जो महिला टीम है उसने क्या किया था, स्टेज वन में स्वर्ण पदक जीता था महिला कंपाउंड टीम ने। उसी टीम ने ही अभी जो दूसरा चरण चल रहा है स्टेज टू, जो दक्षिण कोरिया में हो रहा है, वहां पर भी क्या जीत लिया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है। और साथ में इसके पहले इन्होंने जो 2023 में पेरिस सत्र हुआ था विश्व तीरंदाजी का, उसमें भी स्वर्ण पदक जीत लिया था। तो ये हमारी एक क्या है, स्टार तीरंदाजी की टीम है। और इस टीम में कौन-कौन शामिल हैं? एक है ज्योति सुरेखा वेन्नम, दूसरी है परनीत कौर और तीसरी है अदिति स्वामी। तो ये तीनों की जो तिकड़ी है, तीनों की जो टीम है, इसने हमारे वर्ल्ड कप स्टेज वन जो शंघाई में हुआ वहां पर भी स्वर्ण पदक दिलाया। फिर दक्षिण कोरिया में जो स्टेज टू का कंपटीशन हो रहा है यहाँ पर भी स्वर्ण पदक दिलाया। पिछले साल जो हमारा पेरिस में हुआ था 2023 का संस्करण तीरंदाजी विश्व कप का, वहां पर भी इन्होंने क्या जीता था, स्वर्ण पदक जीता था। विश्व कप का जो स्टेज टू है वहां पर एक और पदक हासिल किया है ज्योति और प्रियांश की मिक्स्ड कंपाउंड टीम ने। मिक्स्ड कंपाउंड टीम ने भी क्या जीता है, एक पदक जीता है। और ये कौन सा पदक है, रजत पदक, यानी कि सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है। ठीक है, आगे चलते हैं। वही जो हम बात कर रहे थे, इस बार का जो वर्ल्ड कप है ये चार स्टेजेस में होने वाला है, चार चरणों में होने वाला है। तो पहला जो चरण है वो शंघाई में हुआ, चाइना में हो चुका है। दूसरा योचेन में हुआ जो कि साउथ कोरिया में है। तीसरा अंतालिया में होना है, या फिर ये कहाँ पर है, टर्की में है। और तीसरा है आपका क्या?
आ, मैक्सिको में होना है। यह है आपका थक्सकाला काला। अब ये जो कुछ भी इसको प्रोनाउंस करते होंगे इसको आप लोग कंफर्म कर लेंगे, है ना। तो ये थक्साला में होने वाला है, कहां पर? मैक्सिको में। तो ये चार स्टेजेस में होने वाला है क्या आपका आर्चरी का विश्व कप। इसके बाद में हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो रहा वो रहा आईपीएल, इंडियन प्रीमियर लीग का सत्रहवां सीजन, और 2024 में इनसे जीत लिया है किसने? कोलकाता नाइट राइडर्स ने। और कोलकाता नाइट राइडर्स ने इसे तीसरी बार जीता है, थर्ड टाइम, ठीक है। इसके पहले इन्होंने दो बार और आईपीएल का खिताब जीत चुका है। अब ये जो आईपीएल होता है इसे टाइटा टाटा आईपीएल बोले जाता है स्पॉन्सरशिप के कारण। इसका फॉर्मेट होता है टी ट्वेंटी का, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ICC sorry BCCI board of control of cricket in India ने आईपीएल की स्थापना की थी सन 2007 में, और इसका जो पहला संस्करण खेला गया था वो खेला गया था 2008 में। वर्तमान में जो संस्करण खेला गया वो है आपका सत्रहवां संस्करण, और ये खेला गया था 22 मार्च से लेकर के 26 मार्च के बीच में। इसमें 10 टीमों ने पार्टिसिपेट किया था और टोटल 74 इसमें मैच हुए, जिसमें कोलकाता नाइट राइडर्स या फिर के के आर, कोरबो लोरबो जीतबो रे, इन्होंने क्या किया है इस बार 2017 के आ, माफ कीजिएगा 2024 के आईपीएल का खिताब जीत लिया है, है ना। <clears throat> तो इसमें हमारा फॉर्मेट क्या होता है, वही राउंड रॉबिन का जो फॉर्मेट होता है विथ ग्रुप सिस्टम और प्लेऑफ्स। आज तक की जो मोस्ट सक्सेसफुल टीम है वो है चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस। इन दोनों के पास पांच-पांच खिताब है आईपीएल के। सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड है विराट कोहली के पास में, मैक्सिमम विकेट्स लेने का रिकॉर्ड है युजवेंद्र चहल के पास में। और ये है सन 2008 में पहली बार खेले गए जो आईपीएल, जिसमें राजस्थान रॉयल्स जीते थे, से लेकर के 2024 में जब कोलकाता नाइट राइडर्स जीते हैं, हर साल कौन-कौन जीतता आया है इसका ये आपके पास में चार्ट है। बहुत ज्यादा तो नहीं, लेकिन आप लोगों को फर्स्ट संस्करण में किसने जीता ये याद होना चाहिए, 2024 में किसने जीता ये याद होना चाहिए, और पिछले बार किसने जीता था ये याद होना चाहिए। तो 24 में केकेआर, उसके पहले सीएसके 2023 में, और जो पहला संस्करण था उसको किसने जीता, राजस्थान रॉयल्स ने जीता। तो यहां पर हमारा खत्म होता है नेशनल और इंटरनेशनल current affairs. कल हम कोशिश करेंगे इसके ऊपर हम लेकर के आए क्या एमसीक्यू सीरीज। इस हफ्ते यानी कि जून महीने के दूसरे हफ्ते में हमें दो एक्स्ट्रा वीडियोस देखने मिलेंगे, क्योंकि पिछले हफ्ते हमने क्या किया था, दो वीडियोस को स्किप कर दिया था कुछ कारणों से, है ना। तो आप लोग हमारे साथ में बने रहेंगे, current affairs की जर्नी में अपने एक्सेल करते रहेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।